नमस्ते सर, और बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको भी सर इस नई शुरुआत के लिए। सर, अब मैं जानना चाहूँगा आपसे कि अभी तक हमने ऑफलाइन शुरुआत नहीं की थी, ऑनलाइन में हमारा बहुत ही बेहतर प्रदर्शन रहा था और सिलेक्शन भी काफ़ी ज़्यादा इस बार भी studyiq से निकले, बहुत सारे एस्पिरेंट्स थे जो सिलेक्ट हुए। अब ऑफलाइन में कैसे आप एंगेजिंग बनाने वाले हैं क्लासेस को?
जी देखिए सर, एक होता है काल्पनिक एक्सपीरियंस और एक होता है वास्तविक एक्सपीरियंस, जिसे आज के तारीख में हम लोग virtual reality versus real experience का नाम देते हैं। तो ऑफलाइन जो होता है वो वास्तविक एक्सपीरियंस होता है, जिससे आप पढ़ना चाहते हो और जो आपको पढ़ाना चाहता है, अगर वो एक रूम में एक एनवायरनमेंट में मिल गए तो पढ़ने का मज़ा और आ जाता है। And offline coaching civil services के लिए जहाँ तक इसलिए इम्पोर्टेंट होती है because आपको कभी-कभी ऐसे डाउट्स आ जाते हैं जो आप थोड़ा संकोच करते हैं पूछने में लिए कि सर से हम कैसे बात करें, कैसे हम ये चीज़ों को अप्रोच करें। तो जब आपके सामने फैकल्टी खड़ी रहती है तो आपकी हिम्मत भी आती है एंड फैकल्टी को देख के आपका मॉरल भी बूस्ट होता है, फैकल्टी आपसे और एंगेज कर सकता है। एंड ओवरऑल कहीं ना कहीं जो ये एग्जामिनेशन रहती है जिसमें पर्सनैलिटी से ज़्यादा कैरेक्टर पे ज़्यादा फोकस होना रहता है, तो ऑफलाइन कोचिंग में कैरेक्टर फोकसिंग बहुत अच्छा होता है। तो हम कहीं ना कहीं इसी के लिए प्रतिबद्ध पहले से रहे, अभी भी रहेंगे कि हम आपका चरित्र नहीं, हम चरित्र को निहारेंगे, उसे और आगे लेके जाएंगे एंड आप सब क्वालिफाई होंगे।
प्रदेश सर, मेरी कई बार स्टूडेंट से बात होती रहती है, बातचीत चलती रहती है, और मुझे जो फीडबैक मिला वो ये था कि आपकी जो स्माइल है और स्माइल के साथ पढ़ाना है तो उसके काफ़ी ज़्यादा कायल हैं जो स्टूडेंट्स हैं, उसके बहुत ज़्यादा फ़ैन हैं वो। और अब उन्हें ये रियल में सामने से पढ़ने का मौका मिलेगा ऑफलाइन क्लासेस में, तो वो काफ़ी ज़्यादा इसके लिए उत्सुक भी होंगे, उत्साहित भी होंगे। सर, मैं जानना चाहूँगा ज्योग्राफी को किस तरह से आप इजी लर्निंग और ज़्यादा बनाने वाले हैं ऑफलाइन क्लासेस में और उनको उसको एंगेजिंग बनाने वाले हैं हमारे विद्यार्थियों के लिए।
जी देखिए, ज्योग्राफी एक ऐसा डिसिप्लिन पहले से रहा है जो बहुत ज़्यादा आपके थॉट प्रोसेस पे डिपेंड करता है कि आप धरती को किस तरीके से देखते हैं, किस तरीके से निहारते हैं। इंग्लिश में अगर मैं कहूँ तो आप धरती को अप्रिशिएट कैसे करते हैं, because जब तक आप आपके धरती के साथ कनेक्ट नहीं होंगे तब तक आप ये टेक्निकल डिसिप्लिन नहीं जान पाएंगे। बिकॉज ज्योग्राफी जो शब्द बना है ये दो शब्दों से बना है, एक है जियोइड और दूसरा है ग्राफीन। तो जियोइड शब्द का अर्थ ही ये है कि जो आपका धरती का शेप है, जो आपके धरती का एक ऐसा वो सेंटर में थोड़ा बल्ज है, ऊपर में जाते जाते वो फ्लैट हो जाती है, उसका डिस्क्रिप्शन। जो ज्योग्राफी के इन शब्दों को जिन्हें कॉइन किया था उनका नाम था एराटोस्थेनस। तो उनका भी मानना यही था कि अगर आपको सही में ये सब्जेक्ट पढ़ना है तो धरती को निहारना सीखिए, धरती को अप्रिशिएट करना सीखिए। तो ऑफलाइन में ये और अच्छे से हो सकता है कि आप और मैं मिलके धरती को और अच्छे से अप्रिशिएट करें।
ऑफलाइन की सबसे बड़ी खासियत ये होती है कि अगर आपको कोई कंसेप्ट समझ में नहीं आ रहा है तो उसका एक विजुअल डेमोन्स्ट्रेशन आपको मेरे तरफ से ज़रूर मिल सकता है। एंड ज्योग्राफी एक ऐसा डिसिप्लिन माना जाता है uh, जिसमें बहुत ज़्यादा आपको तकलीफ होती है डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन के लिए, एटलस मैपिंग के लिए कि हम आंसर्स कैसे लिखें। तो ऑफलाइन का ये कहीं ना कहीं और एडवांटेज हो जाता है कि जब फैकल्टी आपके आगे रहती है तो वो आपको वहीं के वहीं टिप्स दे सकती है कि आप कैसे आंसर्स तुरंत ठीक करें। आप उन्हें एक विजुअल फीडबैक भी दे सकते हैं, सर हम लोग ठीक कर रहे हैं या नहीं। तो ये जो फीडबैक मैकेनिज्म है ये कहीं ना कहीं ज्योग्राफी के लिए बहुत ज़्यादा रेलिवेंट हो जाता है, यानी ऑफलाइन में मेरे हिसाब से और अच्छे से हम कर पाएंगे।
बिल्कुल, और सर आपको समझ में भी आता है सामने कि जब कोई स्टूडेंट है तो उन्हें कितना ज़्यादा समझ आ रहा है जो आप पढ़ा रहे हैं। आप उनके फेस एक्सप्रेशन से, उनके रिएक्शन से भी ये पता कर पाते हैं जो आपको बच्चे सामने दिखते हैं, कैंडिडेट सामने दिखते हैं। तो ये बिल्कुल सर आप लोग बहुत इसको उभारने वाले, निखारने वाले हैं इस पूरे प्रक्रिया को ऑफलाइन की studyiq की, और आप लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं, आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं, और हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद सर।